चलिए आंवले का सीज़न में आंवले और धनिया की टेस्टी चटनी बनाते हैं, जिसे खाने का स्वाद आपका दोगुना बढ़ा देगा। तो यहाँ पे आंवला लिया है छः और लहसुन एक और थोड़ा सा dhaniya patta लिया है, मिर्ची हरी वाली ली है। तो सबसे पहले आंवला को इसे हम जाली पर रख कर इसे पकाएंगे, यानी सेकेंगे इसे आग पर पलटते हुए। इससे सोंधी सोंधी टेस्ट आएगा चटनी में और जो सेंधापन रहता है आंवले के में वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से आग पे आंवले को सेक कर चटनी बनाएंगे ना तो जो सर्दी खांसी होती है ठंड की वजह से वो भी नहीं होगा इसे खाने से। और तो इसी तरह से सेक लेंगे आंवला और साथ में लहसुन और हरी मिर्च को भी सेक लेंगे। सारे चीज़ों को इस तरह से पलटते हुए सेक लेंगे। मिर्च को भी तोड़ कर मैंने रख दिया है जाली पे और पलटते हुए पका लेंगे। तो आंवला पक गया है, अब लहसुन और मिर्च को भी पका लेते हैं पलटते हुए लो फ्लेम पर। ये है, मैंने सारे चीज़ों को पका लिया है। तो अब सबसे पहले हम लहसुन को छील लेंगे, बहुत जल्दी छिल जाता है आराम से। तो मैंने पूरे लहसुन को एक छील लिया है, तो कम भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च लिया है, कम ज़्यादा कर सकते हैं। आंवला भी छील लिया है कि ज़्यादा मात्रा में चटनी बना रहे हैं आप, दो आंवले से भी बना सकते हैं चटनी। तो सबसे पहले आंवले को छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे चाकू की मदद से। तो आंवले को काटने से पहले जो ऊपर काले-काले ज़्यादा हो गए हैं उसे हाथ से छुड़ा दें या पानी से धो कर ले इस तरह से। तो मैंने यहाँ पे सारे आंवले को काट लिया है और बीज निकाल दिया है और साथ में मिर्ची लहसुन डाल देंगे। और ये अब dhaniya patta को भी रफली काट लेते हैं इस तरह से। और अब इसमें डाल देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। तो नमक यहाँ पे हम मैंने दोनों लिया है, काला नमक और सादा नमक। काला नमक से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। साथ में लिया Roasted Jeera, चाहे तो आप इसमें जीरा पाउडर है भुना हुआ तो भी डाल सकते हैं, और कटा हुआ अब dhaniya patta डाल देंगे। और थोड़ा सा इसमें पानी डालकर इसे ढक्कन बंद कर कर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये बीच बीच में एक बार चला लिया था, थोड़ा सा और पानी मैंने चटनी में डालकर इसे ग्राइंड कर लिया है। देखिए इस तरह से ग्राइंड हो गई है और इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इस चटनी को दाल चावल पर खाइए, बहुत टेस्टी यमी लगता है, बच्चों को खिलाइए। आंवले के सीज़न में आप इसे चटनी बनाकर खिला सकते हैं या आंवला कैंडी, अचार। आंवले को किसी तरह भी खिला सकते हैं। आंवले में बहुत फ़ायदेमंद होता है स्किन के लिए, बालों के लिए, आंखों के लिए।